प्ले प्रदेश उपाधेच भारती किशान उन्यान वेज़ बताइए किन मांगों को लेकर आप लोगों ने आई आंदोलन किया हमारी तीन जो काले कानून फास हुए हैं केंद सरकार द्वारा इन्हें वापस ले किसान विरोधी वापस ले तीन कौन से काले कानून है एक मेस्पी क गारंटी दे तूसरा उचित मुल पे जो आज बिचवलियों द्वारा धान खरीदा जा रहा है इसको एक गारंटी दे कि 18 या कानून बनाए 18 रुपे से कम कोई धान नहीं खरीदेगा जो धान खरीदेगा उसके खिलाब कारवाई हो या जेल भेजा जा तो अब क्या मांग सरकार से यही मांग है जब तक ये तीन बिल वापस नहीं लेती है तब तक हम लोग आंदोलन करते रहेंगे किस बात को लेकर के आप पूरे बारत वर्ष का किसान दिल्ली पहुंच चुका है और उनकी ये मांग है कि जो तीन क्रसी विरोधी किसान विरोधी कानून जो लाए गए हैं अभी हाल में उनको वापस लिया जाए मूल रूप से सरकार इस बात पर सहिमत भी हुई कि हम संसोधन करें लेकिन किसानों का ये कहना है कि उसमें जब कुछ अच्छा होता कुछ खराब होता तो आप संसोधन करते पूरे के पूरा जब गलत ही है तो संसोधन किस बात का उनको वापस लिया जाए और एक चौधा कानून और लाया जाए एमेसपी की गारंटी का जैसा कि आपने देखा होगा 1589 रुपे इसका जो रेट है यहूं का लेकिन 14 पंदा सो में गहूं भी रहा है अब धायान का ठारा सो अच्छ रुपे रेट मिलना चाहिए लेकिन 800 से लेकर के ग्यारा सो तक भी का ये किसान को गारंटी ही नहीं कि उ यह खरीता जाएगा हमारी यह मांग है कि जानों की मांग है कि अमेसपी का गारंटी का कानून दिया जाए और यहीं से नीचे खरीत होती है कि आप लोगों ने तो आप लोगों आज हर्दोई के प्रसाशन के और से आप लोगों के क्या मतलब दिया गया हर्दोई में वही मांगे हैं किसानों की मांगे है उनहीं हम लोगों नहीं किया है भारत बारत का एलान हुआ था उसका हम अगर मांग नहीं मानी जाती तो आपनी मांग को रखा है और प्रसासन के उन्दारा अपनी सरकार तक अपनी मांग को भेजा है अब सरकार इन मांग को किस तरीके से संग्यान मिलेती इनकी मांग को संग्यान मिले जा ये तो अपने आप में आने वाला वक्त ही बताएगा फिलाल हर्दूई से नीजवर्ट के लिए कैमरा परसन कपिल के साथ मैं नीतेश संसुकला जैहिन